हलो फ्रेंड्स आप सभी का फिर्ट से स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल इन्विजिबल बाबा में चैनल अभी तक सुस्क्राइब नहीं किया तो सुस्क्राइब बटन पे क्लिक करें और बैल आइकन पे भी क्लिक कर देता कि आपको मेरी आने वाली वीडियो तुरंत मिल जाए तो फ्रेंड्स मैं आज आपके लिए एक ऐसो बिस्स आइडिया लेकर आया हूँ जिसमें आप यूट्यूब की मदद से बहुत जादा पैसा कमा सकते हैं वो भी बीना कोई चैनल बनाए बीना कोई वीडियो अपलोड करे हुए देखिए यूट्यूब पर जादो लोग सोचते हैं कि पैसा सिर्फ एक तरीके से कमाए जा सकता है कि कोई भी आप वीडियो बनाए और उसको अपलोड करे और उससे पैसा कमाए लेकिन एक और तरीका है जिससे कि आप बिना कोई भी वीडियो अपलोड करे यूट्यूब से बहुत ही अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हैं वो भी सिर्फ एक बार पैसा इंवेस्ट करके ना कि आपको कोई महनत करनी है नहीं आपको कुछ करना है आपको एक ready-made product खरीदना है और उस product से आप बहुत ही अच्छा पैसा कमा सकते हैं जानते हैं कैसे अगर आप अपने mobile का Android Play Store खोल के देखे तो उसमें आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग कई तरीके की apps को डाउनलोड करते हैं तो आपको क्या करना है friends आपको किसी भी famous YouTuber जो की बहुत जादा popular हो या फिर कोई YouTube चैनल जो बहुत ही अच्छा content देता हो उसकी एक app बनानी है आपको क्या करना है आपको वो app खुद भी नहीं बनानी वो मैं आपको वीडियो के लास में बताऊंगा कि आपको कैसे बनवानी है वो app देखिए आपको क्या करना है आपको कोई भी एक particular आपने सोच लिया कि for example ये famous YouTuber है ये famous comedian है इसकी मैं app बनाता हूँ तो आपने उसके नाम से एक app बना दी अब वो app आपने play store पे डाल दी तो लोग obviously उसको search करेते ही है play store पे या फिर वो suggestion में आ जाती है और apps की तो लोग उसको download करेंगे अब डावनड द्रोड करेंगे उसको खोलेंगे तो आपने क्या करा है? उसके सारे के सारे चैनल को integrate कर दिया उस app में तो लोग उसको click करके खोलेंगे तो उसकी सारी की सारी videos आजाएंगे उसमें समझे कोई comedy आना है तो उसकी सारी comedy वीडियोज आ जाएंगी तो फिर आप वोग उसको click करेंगे वीडियोज देखेंगे तो उस app पे बहुत सारे ads चलेंगे तो उन ads से जो भी revenue होगा वो होगा आपका अब दीखिए कई लोग मेरे को ये भी बोल सकते हैं कि एक illegal काम है क्यों क्योंकि आप किसी और के मेहनत से पैसा कमा रहे हो ठीक है लेकिन ऐसा नहीं है पहली बात आप उसके content से पैसा नहीं कमा रहे हो आप क्या कर रहे हो आपने जो एक app बनवाई है तो आपने उस particular जो आपने मेहनत करी है app बनाने में ये बनवाने में तो particularly आप उस चीज़ से पैसा कमा रहे हो बलकि आप तो उसको और famous कर रहे हो copy अगर तब होती अगर आप उसका product उठा कर अपनी app में upload कर देते proper तरीके से और आप तब उससे पैसा कमाते तब वो copy होती तब वो illegal होता लेकिन आपने क्या करा उसकी videos को embed करा है यानि कि अगर जो आपकी app में जो लोग उसकी videos को view करेंगे तो views उसी के बरने वाले हैं और उसी की और तरक्की होने वाली है YouTube पर तो उसको कोई इस चीज़ से problem नहीं होगी तो आपने क्या करना है कोई भी दिमाख में आइडिया लगाना है समझे आपने बना दी कोई ऐसी app जैसे की new hindi songs और आपने किसी famous hindi music channels को उठाकर उसमें app में integrate कर दिया तो लोग obviously उसको देखेंगे और अच्छी खासी आपकी कमाई हो जाएगी आप ये भी कर सकते हो जैसे new short movies के नाम से आपने कोई channel बना लिया या hindi short movies के नाम से बना लिया उसमें आपने कोई भी short movies के किसी famous channel को उठाकर उसमें embed कर दिया या आपने किसी famous comedian का बना दिया app या आपने किसी famous motivational speaker का app बना दिया तो आप किसी भी range में जा सकते हैं अगर आप technology lover है तो technology में कोई famous हो YouTube पे आपने उसके नाम से एक app बना दिया तो इस business में opportunity बहुत ही जादा है जब आप एक बार अपनी money invest करके ये apps ready करवाएंगे तो उसके बाद क्या होगा ये one time ही महनत होगी उसके बाद लोगो automatically हलके हलके करके उन apps को download करना शुरू कर देंगे और एक दूसरे को share करेंगे या फिर view करेंगे और automatically ही आपकी app publish हो जाती है popular हो जाती है app store पर तो आपको उससे जादा बहुत ही जादा फायदा मिलेगा in a long term आप long term में अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं अब जानते हैं इस business में investment कितनी है देखिए सबसे पहले investment है वो होती है Google की fees Google Play Store की developer की एक fees chargeable होती है जो की एक ही बार होती है lifetime में और एक account के लिए होती है समझे आपने email ID से एक account register करा Google developer console पे तो आप उसमें कितनी भी apps दाल सकते हो free of cost लेकिन आपको एक बार एक fees देनी होत 25 डॉलर की यानि कि 1500 रुपे के आसपास की जो fees होती है वो तो सबसे पहला खर्चा तो आपका यह हो गया मोटा मोटा 1500 रुपे माल लेते हैं फिर देखिए अगर आप बनाते हो तो आपको एक बनाने के 1000 रुपे लगते हैं पस अगर समझे आपने एक बनाई तो आपको 1000 र आने का तो आपने 5 या बन वाली 5000 रुपे की 1500 रुपे आपने फीज दे दी गूगल को तो आपका टोटल हो गया 6500 रुपे हां जी तो 6500 रुपे से आप इस बिजनस को स्टार्ट कर सकते हैं और लाखों में कमा सकते हैं और अगर आपकी एप बहुत ज़्यादा फेमस होग को एक एप में कनवर्ट कर देती हैं लेकिन वो जो अपस होती है उनका यूजर इंटरफेस इतना अच्छा नहीं होता वो बहुत ही अन प्रोफेशनल एपस होती हैं बार बार क्रेश होती है तो मैं आपको उसमें सलानी दूंगा कि आप वो फ्री एपस में जाओ फ्री मिनिमम एप जो आपको पड़ती है वो एक हजार रुपे की एक पड़ती है और पांच एप लेना मिनिमम कॉंटिटी है तो आपके हो गए पांच हजार रुपे टोटल इसमें आपको फ्री सर्वर मिल जाता है यानि कि इसका आपका कोई भी होस्टिंग का मतली रेंड नहीं आता आपको सिर्फ एक बार इंवेस्ट करने है पैसे और आपकी रेगुलर बिजनस ये चलता रहेगा बिजनस भी क्या ये काइंड ओफ इंवेस्टमेंट है जिसमें आपको बार-बार कुछ काम नहीं करना पड़ता आपने बस एक बार पैसा इंवेस्ट कर दिया उसके ब पांच आपको ऐसे चैनल चूज करने हैं जो आपको भी पसंद हो और आप चाहते हो कि जानते हो भी कि इसको लोग डाउनलोड करेंगे और इसकी पॉपुलरिटी अच्छी है इस इंसान की या इस चैनल की तो आप ऐसे ऐसे पांच चैनल को सेलेक्ट कर लो उसके बाद गूगल प्ले स्टोर का डेवलेपर एकाउंट बनाओ उसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहां से आप जाकर अपने डेवलेपर एकाउंट बनाओ और पचिस डॉलर गूगल को दे दो उससे आपको लाइसन मिल दाएगा कि आप हमेशा जिंदिगी भर दुनिया भर की एप्स उस चीज में डाल सकते हैं वन टाइम फीस होती है ये तो अभी तक क्या करा आपने अपने फेवरेट चैनल चूज कर लिए आपने गूगल को लगबग 25 डॉलर की पेमेंट भी कर दिया यानि कि यह 1500 के आसपास अब आपको करनी है 5000 रुपे की पेमे नमबर मैं आपको दोबारा रिपीट कर देता हूँ 639 5540969 आपको इस नमबर में 5000 रुपे ट्रांसफर करने हैं जैसे ही आपके पैसे हमारे पेटियम एकॉंड में आ जाएंगे मैं आपको खुश से कॉल बैक करूँगा उसी नमबर पे कॉल बैक करूँगा जिस नमबर से पेटियम ट्रांसफर हुआ है तो आप ध्यान रखिए अपने ही नमबर से पेटियम ट्रांसफर करें तो मैं आपको कॉल करूँगा कॉल पे हम लोग डिसकस करेंगे सारी की सारी बात फिर आप मेरे को उन सारे के सारे चैनल्स के लिंक्स भेजोगे जो पांचो के पांचो चैनल्स आपके दिमाग में है उनके नाम बता होगे कि इसका मैं ये नाम रखना चाहता हूँ इस एप का वह नाम रखना चाहता हूँ उसके बाद हमारी सारी के सारी कन्वरजेशन फोन और इमेल पर होती रहेगी और हम लोग आपको एप्स बहसते रहेंगे अगर इस बिजनस को स्टार्ट कर सकते हो ये कोई भी स्टार्ट कर सकता है एक्चल में बिजनस नहीं है प्रॉपर्ली इस इस एक ऐसे इन्वेस्टमेंट है जिसमें आपको इसका फल बहुत ही ज़्यादा चला जाएगा और वो भी लाइफ टाइम के लिए मिलेगा तो आप सभी को इन्वेस्ट करना चाहिए इस चीज़ पर अगर मेरी इस वीडियो ने आपको एक पर्षंट भी हेल्प किया है या फिर अच्छा बिजनस आइडिया दिया है आपको तो आप इस वीडियो को कही ना कहीं जरूर शेयर करें चाहे वो वाटसैप हो या फेस्बुक हो इससे आप हमारी एप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स में मैंने दिया हुआ है और आप चाहे तो इस एप को प्ले स्टोर पर सर्च भी कर सकते हैं इन्विजिवल बाबा के नाम से और वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं So thank you friends, have a nice day, take care.